नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। एकादशी के दिन छह काम जरूर करना चाहिए, ये आपके भाग्य को बदल देता है। कौन से काम? देखिए, सबसे पहले तो भगवान श्री हरि की पूजा जरूर करें, लेकिन पूजा करने के पहले भगवान सूर्य को अर्घ्य देना है। तो भगवान सूर्य को जब अर्घ्य दीजिएगा तो जल के लोटे में एक चुटकी हल्दी डाल कर दे। इसके बाद भगवान श्री हरि विष्णु की माँ लक्ष्मी के साथ आराधना करें तो धन, ऐश्वर्य, सुख, समृद्धि सब कुछ मिलता है। इसके बाद पीली मिठाई का भोग लगाइए। अगर पीला मिठाई ना हो तो गुड़ की डली का भोग लगाएं। संभव हो तो व्रत रखें, नहीं रख सकते हैं तो इस दिन सात्विक आहार ग्रहण करें और चावल मत खाएं। और साथ ही शास्त्रों में कहा गया है कि एकादशी तिथि के दिन गीता का पाठ जरूर करना चाहिए। गीता के ग्यारहवें अध्याय का पाठ करें, आपके जीवन के उद्देश्यों की पूर्ति होगी, आपके तमाम मनोकामनाएं पूर्ण होगी। इसके साथ ही पांचवा उपाय जो है वो ये है कि एकादशी पर तुलसी के पत्ते ना तोड़ें और ना ही अगर आप व्रत रखते हैं तो तुलसी के पत्ते नहीं खाएं। तुलसी को माँ लक्ष्मी का स्वरूपा माना जाता है और एकादशी तिथि के दिन तुलसी को जल अर्पित करने के साथ ही सुबह शाम दीपक जलाएं तो जीवन से नकारात्मक ऊर्जाएं चली जाती हैं और आपके जीवन में बाहर आ जाती है। छठा उपाय, घर के बड़े बुजुर्गों का, साधु संतों का सम्मान करें और हो सके तो एकादशी के दिन किसी को कुछ खाने पीने के निमित्त आप दान करें, दक्षिणा दे सकते हैं। और सबसे अंत में शास्त्रों में कहा गया है कि गाय में सभी देवी देवताओं का निवास होता है, गाय में नारायण का वास होता है, इसीलिए एकादशी तिथि के दिन गाय की सेवा जरूर करनी चाहिए। गाय को इस दिन आप एक छोटा सा प्रयोग करें। सबसे पहले तो कोशिश करें कि आप अपने हाथों से ही खिलाएं। क्या खिलाएंगे? रोटी और गुड़। अगर रोटी ना हो तो भी चलेगा, गुड़ खिलाएं। और उसके बाद गाय के मस्तक को छूकर, अगर छू सके तो, नहीं छू सके तो कहीं भी छू लें, पूँछ छू लें, पैर, पेट छू लें, शरीर छू लें। और छूने के बाद अपने जीवन की परेशानी कहें और फिर प्रणाम करें। आप देखिएगा आपके जीवन की सारी समस्याएं समाप्त हो जाएगी और गौ माता के आशीर्वाद से भगवान श्री हरि का वास होता है भाई। तो ऐसे में आप चाहें तो गाय के जो पैरों की धूल है उससे आप तिलक कर सकते हैं, या फिर थोड़ा सा उठाकर अपने पास संभाल कर रख लें तो चारों दिशाओं से सम्मान मिलेगा, मान सम्मान यश बढ़ेगा, जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी और परमानंद की प्राप्ति होगी। तो हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपके कमेंट्स का भी इंतजार रहेगा। हर हर महादेव। धन्यवाद।